हेलो हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सबका इंडी मसाला पॉडकास्ट के एक नए एपिसोड में और मैं हूं आपका होस्ट दोस्त Amit Shekhar Indie Masala. Twenty ninth of May 2022 मई की आखिरी पॉडकास्ट इंडी मसाला पॉडकास्ट जहां हम बात करते हैं हेल्थ फिटनेस और अवेकनिंग की Indie Masala more life each day. Lucknow की ट्रिप हुई और हमेशा की तरह टुंडे कबाबी हुआ, हमेशा की तरह रूमी दरवाज़ा दर्शन किया गया, बट इस बार एक नई चीज़ देखने को मिली हुई थी ब्रिटिश रेसिडेंसी। सन 1800 में बनकर तैयार हुई थी अंग्रेज़ों के रहने की जगह, जहाँ पे बहुत सारा इतिहास छुपा है। आ, मुझे खंडहरों में बहुत मज़ा आता है और मुझे बहुत वाकई मज़ा आया वहाँ पे। अठारह में जो आ, वहाँ पे तोप के निशान है, गोलियों के निशान हैं और जो खंडहर है उसको बहुत अच्छे से आर्कियोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया ने संभाल के रखा है। तो अगर आपको लखनऊ जाने का मौका मिलता है तो इस नायाब नमूने को ज़रूर देखें। म्यूज़ियम मिस हो गया मुझसे क्योंकि फ्राइडे को म्यूज़ियम बंद रहा करती है, तो इसका ख्याल रखिएगा। आज की टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये आप सबके स्वास्थ्य के रिलेटेड है और ये है टॉपिक स्लीप रिलेटेड। स्लीप पे हम अक्सर बातें करते रहते हैं क्योंकि ये मस्ट है, अच्छी नींद होना एक अच्छे स्वास्थ्य के लिए, अच्छे ब्रेन के लिए, डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी के लिए। सवाल है आपसे कि क्या आप जल्दी से नींद की गोद में चले जाते हैं, क्या आपको नींद आने में, नींदिया रानी जो आने में देर लगाती है? तो आप कौन से कैटेगरी में जाते हैं? अगर आप दूसरी कैटेगरी में जाते हैं तो ये एपिसोड आपके लिए बहुत बहुत लाभदायक है। अगर आप फिर भी जल्दी सो जाते हैं तो भी इसमें आपको दो चार टिप ऐसे मिल जाएंगे जो फर्दर आपकी स्लीप क्वालिटी को और एनहेंस कर सकते हैं। तो जैसे मैंने पहले बताया था कि पुअर स्लीप का सीधा सीधा असर आपके बॉडी पे होता है, ब्रेन पे होता है, लर्निंग, मेमोरी, मूड, इमोशंस और बहुत सारे बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं जो पुअर स्लीप की वजह से इम्पैक्टेड होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं quickly. What are the most beneficial tips for better sleep? Number one, lower the room temperature. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे हम दिन में होते, दिन में हमारी बॉडी वार्म होती है और रात को एक कूल डाउन होती है, तो ये बॉडी की बायोलॉजिकल प्रोसेस है जो कूल डाउन होती है। अगर आपकी रूम सोने की जगह काफ़ी गर्म है तो आप जल्दी नींद नहीं महसूस कर पाएंगे। कितनी टेम्परेचर रखनी है? Scientific recommendation between 16 to 20, but India में 16 टू 20 पता नहीं कितने लोग रख पाएंगे। वेस्टर्न कंट्रीज़ के लिए this is pretty good temperature. For me 22 degree Celsius works fine. तो शुरुआत में जब भी सोने के लिए आते हैं तभी फुल ब्लास्ट 22 पे एसी का चलना आधे घंटे तक, और उसके बाद we switch down between 22, 24 to 26. आजकल 26 चल रहा है, तो depends on how powerful your air conditioning is, but temperature room का कम होना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, which will help you go sleep faster because your body cools down. Taking warm bath before sleep, केवल 10 मिनट की गर्म पानी से अगर आपको नींद नहीं आती तो गर्म पानी से 10 मिनट के लिए नहाएं। It has got tremendous impact on the sleep efficiency, efficiency and overall the quality of sleep. आप जल्दी सो भी जाएंगे और ज़्यादा देर तक सोए रहेंगे। दूसरी बात, आपकी डीप स्लीप थोड़ी ज़्यादा होती है as compare to when you are not taking shower. तो शावर लेने में क्या होता है, क्या है, बॉडी की कोर टेम्परेचर गर्म पानी की वजह से बढ़ती है, but immediately once you come out the shower the core temperature starts going down, which give signal to the brain कि सोने का समय आ गया है। दूसरा four seven eight breathing method, thanks to doctor Andrew Weil, जिन्होंने इसको कामनेस और रिलैक्सेशन टेक्निक के तौर पे योगा से ही इंस्पायर होकर बनाया। इसमें करना क्या है, बहुत सिंपल है। बेड पे जब भी आप चले गए हैं तो आ, अपनी जो दांत हैं उसको अपर टीथ में ऐसा लगाएँ और खुश की आवाज़ के साथ पूरा एक्सेल करें। एक्सेल करने के बाद मुंह बंद कर ले और नाक से सांस खींचनी है गिनती करते हुए चार सेकेंड तक। तो हैव अ मेंटल काउंट एक दो तीन चार सेकेंड तक। उसके बाद इस सांस को, सांसों को रोकने की कोशिश करनी है again with a mental count of seven seconds. I repeat again, पहले एक्सेल कर लेना है, फिर नाक के थ्रू इनहेल करना है चार सेकेंड के लिए, उसको रोकने की कोशिश करनी है सात सेकेंड के लिए, और उसके बाद मुंह खोल करके पूरी हवा को बाहर निकालना है और गिनती करनी है आठ तक। तो four seven eight, four seconds to take in, seven seconds stop the breathing, let it be inside, eight seconds मुंह से उसको पूरा बाहर आने देना है। How many times have you need to do this? Three to four times is good enough to relax, calm your nervous system and get you to in a sleep zone. ये आप uh, बाकी भी स्ट्रेसफुल सिचुएशन में whenever you feel you are caught in that, तभी आप इसको कर सकते हैं। Getting a schedule is very very important. तो शायद आपको जानकर आश्चर्य होगा, हमारी बॉडी में ऑलरेडी एक क्लॉक है जो कि आप सोने जाने से पहले इसको बोल दें कल सुबह साढ़े तीन बजे उठना है, वो आपको तीन बजे से ही उठाना चालू कर देता है। It works for me, it works for everyone. So इसको माइंड क्लॉक बोलते हैं और साइंटिफिक भाषा में इसको सिर्कैडियन रिदम बोलते हैं, जो हमारी बॉडी की इंटरनल क्लॉक है। ये हमारी बॉडी को दिन में अलर्ट रखती है और रात को नींद लाने की कोशिश करती है। अगर आपकी रूटीन सोने के उठने की एक है तो इस आपकी क्लॉक भी बड़ी अच्छे से अलाइंड रहती है। तो try to manage seven to nine hours of sleep during the day, very very important. Wind down करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे शाम हुई तो घर में ब्राइट लाइट्स कम होने चाहिए, रेड लाइट होनी चाहिए, पर्दे बंद हो जाने चाहिए, डार्कनेस महसूस होनी चाहिए। तो इससे वापस दूसरे टॉपिक पे आ रहा हूँ, आई मीन दूसरे पॉइंट पे आ रहा हूँ कि during the day time it's very very critical that you observe and see the day light. Similarly शाम को डार्कनेस देखना भी उतना ही, देखना बोल रहा हूँ, आंखों से देखना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो लाइट जो है वो हमारी इंटरनल क्लॉक को इम्पैक्ट करती है। तो exposure to sun would also give you vitamin D, different hormones and आपको अलर्ट रखेगी। On the other hand exposure to darkness promotes the release of melatonin, जो कि स्लीप रिलेटेड हार्मोन है, उसको हमारी ब्रेन से रिलीज करना चालू करती है। One very important thing is black out curtains, जो बाहर से एकदम भी रोशनी रात को अंदर नहीं आनी चाहिए, हेल्प्स अ लॉट। नंबर पाँच पे आती है किसी तरह की मेडिटेशन, योगा या माइंडफुलनेस की एक्सरसाइज करना is very very important because it helps calm the mind and What works for me is mantra chant कोई भी मंत्र तो मेरे लिए जो मंत्र है मुझे मुझे काफ़ी मदद करता है। स्लो ब्रीदिंग तो बेड पे आए और स्लो ब्रीदिंग करने जैसे हमने पहले आपको बताया फोर सेवन एट तो आज के टॉपिक के पहले भी वो मैं खुद पे ट्राई करता था। मेडिटेशन करने वालों में मेलाटोनिन के लेवल्स ज़्यादा देखे गए हैं because it calms your mind and mindfulness क्या है? बहुत सारी परिभाषाएँ हैं। मैं एक छोटी सी परिभाषा आपको देना चाहूँगा। सदगुरु अक्सर बोलते हैं, इंसान दो चीज़ों से ही परेशान होते या तो तुम्हारी यादाश्त विच इज़ मेमोरी या फिर तुम्हारी इमेजिनेशन जो कि तुम सोच सोच के आगे क्या होगा। एंड इसमें आप मिस क्या कर रहे हो? Right now the present present wow the present moment present gift है वो। तो नींद नहीं आ रही हो तो इसके पीछे भी दो ही कारण है, या तो आप मेमोरी में जा रहे हैं या आप फिर इमेजिनेशन में जा रहे हैं। Come back come back to the present moment be grateful be thankful for what is good in your life right now आपके बच्चे हो सकते हैं, आपका घर हो सकता है, आपका बेड हो सकता है, आपकी नौकरी हो सकती है, आपका स्वास्थ्य हो सकता है, आप आज पूरे दिन में अच्छे काम किए, वो हो सकता है। तो coming back to that mindfulness is very important avoid looking at your clock ये मेरे में भी है कि अगर तीन बजे उठना है या चार बजे उठना है तो मेरी बॉडी मुझे दो बजे से उठाना चालू कर देती है और मैं क्लॉक चेक करता रहता हूँ वॉच चेक करता रहता हूँ। तो सलाह ये है कि रूम से क्लॉक हटा दें, वॉच ना पहने और मैकेनिकल अलार्म जो घड़ी नहीं आती टर्न उसको रखें। दैट वुड तो ये बार बार घड़ी देखने की जो आदत है वो बंद हो जाएगी आपको। एक दूसरा टिप है जो खासकर जो ओवरवेट लोग हैं जिनको इंसोमनिया की शिकायत होती है कि दिन के दौरान नैप्स लेने की कोशिश ना करें। अक्सर उनमें देखा गया है बिकॉज़ ऑफ़ ओबेसिटी उनको रात की भी नींद नहीं आती और दिन में वो सोते मतलब जागते सोते रहते हैं। तो अगर वो अवॉइड करें तो ज़्यादा अच्छा है। For a normal healthy individual कितने देर तक आफ्टरनून में नैप होनी चाहिए? तो classic wonderful time is twenty six to thirty minutes उसके ज़्यादा एक्सीड नहीं करनी है। But frankly speaking Saturday Sunday को हम तो एक दो घंटे की नींद मार लेते हैं और I will not trade that नींद फॉर एनीथिंग पोस्ट लंच जो स्टूपर होता है बिकॉज़ आप पूरे वीक में काम कर रहे होते हैं तो somehow my I think my body also catches up on the sleep quota which is lost number आठ पे आती है, आप उन चीज़ों का ख्याल रखें जो आप खा रहे हैं। किन चीज़ों को खाने से आपको नींद आती है और किन चीज़ों को खाने से नहीं आती है बताता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप बहुत हाई कार्ब डाइट खाते हैं तो इनिशियली आपको ये सोने में मदद कर सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपकी रेस्टफुल स्लीप नहीं होती है हाई कार्ब डाइट पे। वहीं पे हाई फैट डाइट खाने से आपको स्लीप भी लॉन्गर होती है और रेस्टफुल होती है। तो खाने में, हमारे ट्रेडिशनल इंडियन खाने में घी का इस्तेमाल करना रात को बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है which would increase the fat content in whatever carb हम तो वैसे कार्ब्स खाने वाले ही लोग हैं। तो ख्याल रखें इसका। डिनर सोने से दो तीन घंटे पहले, चार घंटे पहले तो बहुत अच्छी बात है, पर दो घंटे पहले तो मिनिमम करना चाहिए so that the food digestion process does not interfere with sleeping pattern. Relaxing music is very very important, works for me.
It it's in fact it's being used as a treatment mechanism for insomnia. तो बुद्धिस्ट म्यूजिक है, मंत्र है, बाई ऑरल बीट्स हैं सुनना जो कि माइंड को रिलैक्स करते हैं। What works for me is audio book and podcast. तो जिन चीज़ों को सोचने की और सीखने की ज़रूरत है मैं उसको सुनता रहता हूँ और स्लोली स्टूपर में जाके नींद आ जाती है। तो ये एक तरह से ये भी है कि आप माइंड को किसी काम पे लगाएं तो फिर वो सोने चला जाता है, अदरवाइज ये घूमता रहेगा। Those who can not और do not want music और जिनको जिनका जो सराउंडिंग नॉइजी है already, using ear plugs can also help. तो नॉइज़ कट करेंगे, आपको नींद जल्दी आएगी। नंबर दस, एक्सरसाइज ड्यूरिंग the day. किसी भी तरह की एक्सरसाइज, मेरा टिपिकल बेंचमार्क है खुद के लिए सात से दस हज़ार स्टेप्स पर डे का। गूगल फिट इस्तेमाल कीजिए, आपके फ़ोन पे रहता है, वो आपको बताएगा कि कितने स्टेप हो गए, आपको उसको एक्टिवेट करके रखिए। You can use a smart watch to also count the number of calories, the number of hours you have slept, the number of steps you have taken during the day. तो जब आप एक्सरसाइज रेगुलरली करते हैं तो आपके सेरोटोनिन के लेवल्स बॉडी में ज़्यादा होते हैं, कॉर्टिसोल कम रहता है, ये आपको सोने में मदद करता है। Which exercise helps you lot? तो जिनको सोने की तकलीफ होती है वो शाम को एक्सरसाइज ना करें क्योंकि कॉर्टिसोल लेवल्स बढ़े रहेंगे। Have early morning walk, running, hiking, cycling, tennis, walking, whatever prefers और whichever thing you prefer is good for you. Having a comfortable bed and clothing is very very important. तो मैट्रेस जो है, पिलो है, वो आपको किस तरह का पसंद आता है? Do you prefer soft one और मीडियम वन और hard one? No scientific rule behind it, but memory foam pillows have been seen to be increasing the sleep pattern. तो ऑर्थोपेडिक पिलोज आते हैं जो कि आपके हेड और बॉडी के हिसाब से, कर्वेचर के हिसाब से सेट होते हैं। कुछ लोगों को वेटेड ब्लैंकेट्स जो होते हैं, जो भारी ब्लैंकेट होते हैं, वो एक कामनेस और स्लीपनेस देते हैं उनको। ये यहाँ से आता है कि जब बच्चे छोटे होते हैं तो माँ उनको बांध के रखती है। So inside the womb we are in a very tight position. तो बाद में अगर उसी को हम मिमिक करते हैं छोटे बच्चों में तो that is why we say sleep tight. तो अगर आपको नींद कम आती है और बार बार उठते हैं तो एक भारी कंबल का इस्तेमाल कर देखें, रूम को ठंडा रख के देखें। कंफर्टेबल फैब्रिक होना बहुत इंपॉर्टेंट है। फैब्रिक, बेड शीट कैसी है, तकिया कैसा है, आपने कौन से कपड़े पहने हैं। तो loose cotton shirt, trousers, T shirt and trousers works, but there is another field of thought, scientific thought, which says wearing nothing while sleeping gives you the best quality sleep. So if it's possible for you, do try it out. Turning off the electronics in the bedroom is very very important. So चाहे वो टीवी हो, वीडियो गेम हो, सेल फोन्स हो, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, जहाँ पे आप समय बिताते हैं, इन सारी जो स्क्रीन्स हैं उनसे आपको ब्लू लाइट निकल के आती है। तो what I am wearing right now is blue light blocker glass. Blue light आपकी बॉडी को ये सिग्नल देती रहती है कि अभी भी दिन है और मेलाटोनिन की सिक्रेशन नहीं होती है, इसलिए ब्लू लाइट ब्लॉकर ग्लास इस्तेमाल करें। I put the link for this. These are available in Lenskart and all other places also. This is intelligence intelli sense eyes करके blue glass, not not costly, आठ नौ सौ रुपये की आती है। ये दो तीन साल से यूज़ कर रहा हूँ। I also gave it to my kids because their screen time was also pretty high. Aromatherapy helps.
टिपिकल जो इसेंशियल ऑयल्स होते हैं डिफ्यूजन करना उनका तो ऑयल डिफ्यूजर अपने रूम में लगाएँ। Couple of essential oil which are found useful are lavender rose lemon orange related ones peppermint is found to be good another is writing your thoughts तो आपकी थॉट्स बहुत रेसी है, आप सोच रहे हैं दिन भर में क्या हुआ, कैसा हुआ तो या तो उसको रिकॉर्ड कर लें या राइट करें। जर्नलिंग हेल्प्स अ लॉट तो जो थॉट सर्कल में चलते रहते हैं एंगजाइटी पैदा करते हैं, वो निकल जाता है और आप ग्रैटिट्यूड लिखने से शुरुआत कर सकते हैं। कैफीन अवॉइड करें दो बजे के बाद में, ज़्यादा चाय भी दो बजे के बाद में ना पिए। कैमोमाइल टी ट्राई करें, ये आपकी माइंड को रिलैक्स करता है और आपको नींद की तरफ़ ले जाता है। स्लीपिंग पोजीशन बैक साइड और स्टमक तो प्रेफरेबल बैक तो नहीं साइड बोला जाता है, लेफ़्ट साइड और लेग को भी रेस्ट देना है but I leave that to your individual preference but try and sleep on your left side helps a lot. Read listen जैसे पहले बता रहा था कि ऑडिबल सुनना मेरे लिए बुक सुनना पॉडकास्ट सुनना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो सुनते सुनते सो जाता हूँ, फिर बंद करता हूँ। Focus on trying to be awake कुछ लोगों में ये भी अगर नींद नहीं आ रही तो जगह रहने की कोशिश करो तो बॉडी तुरंत सो जाती है, ये भी काम होता है। Visualising happy things happy kids holidays आपका गाँव, आपकी बचपन की अच्छी यादें, वो सोचने से भी जल्दी नींद आती है। और लास्ट में है खाने में मैग्नीशियम ट्रिप्टोफैन और मेलेटोनिन के बनाने वाले फूड्स को तरफ़ ध्यान देना है। तो egg chicken chocolate dark chocolate and pistachios are considered to be good foods for sleep generation तो मैं पहले भी स्लीप के रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक्स कर चुका हूँ, उनको वापस रेफर कीजिए, सुनिए, कुछ सवाल हैं आपके पूछिए और ये reference article I am going to post it for your benefit. Take care, good night, uh, sleep tight, see you next week with another topic. Bye bye.